दोस्तों ईस्टर्न केप वर्सेस प्रिटोरिया, अगर थोड़ा सा अलग से बताऊं तो Eastern Cape Sunrisers versus Pretoria Capitals, मतलब आप समझिए कि सनराइजर्स और दिल्ली कैपिटल्स की जो फ्रेंचाइज है, ये दो टीम्स के बीच यहाँ पर मैच होगी। किसका? South Africa T twenty league 2023। इस लीग का जो थर्ड मैच खेलेगा दोस्तों, EAC versus PRE, ये दो टीम्स के बीच, उसके मैच प्रीव्यू स्टेट्स एनालिसिस यहाँ पर आपके सामने लेकर आया हूँ। तो दोस्तों देखिए, यहाँ पर मैच के प्रीव्यू एनालिसिस स्टार्ट करने से पहले आपको बताना चाहूँगा कि दोस्तों हमने इस लीग जिस तरह से शुरू की है वो आप सोच भी नहीं सकते अगर आपने अभी तक हमारे टेलीग्राम को ज्वाइन नहीं किया है। तो दोस्तों आप अभी जाकर देख लीजिए कि लास्ट जो दो टीम थी वो किस तरह से परफॉर्म कर रही थी, आपको देख के ही समझ आ जाएगा कि इस लीग का जो पहले से हमने शुरुआत की है वो किस तरह से की है। तो दोस्तों देखिए, अगर आपको भी ऐसे विनिंग टीम्स चाहिए तो आप अभी देर ना करके हमारे telegram channel को ज्वाइन कर लीजिए। वीडियो की डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगी, तो आप अभी जाकर लिंक में क्लिक करें और हमारे telegram channel को ज्वाइन कर लीजिए। अब दोस्तों बात करें मैच की, देखिए रात को 9 बजे मैच होगी। सेंट जॉर्ज पार्क में यहाँ पर मैच होने वाला है। यहाँ का जो खास बात है कि यहाँ पर बैटर्स को और बॉलर्स को दोनों को बराबर का हैंड मिलने वाला है, क्योंकि दोस्तों देखिए हम आ, अभी जो दो मैचेस देखे, पहला इनिंग्स पर अच्छे खासे रन्स बने और सेकेंड इनिंग्स पर सेकेंड इनिंग्स पर भी उतना कम रन स्कोर नहीं है। मतलब सेकंड मैच में तो 190 तक पहला इनिंग्स पर बने थे, मतलब पावर प्ले में चार विकेट गिरने के बाद 190 तक स्कोर बने। मतलब आप समझ सकते हो कि कितने अच्छा बैटिंग फ्रेंडली विकेट यहाँ पर मिल सकते हैं आपको जैसे जैसे मैच आगे बढ़ेंगे। और सेकंड इनिंग्स में भी 170 प्लस उन्होंने बनाया दिया था, हालांकि चेस नहीं हुए वो अलग बात है, विकेट थोड़ा सा ज़्यादा गिर गए थे। और दोस्तों यहाँ पर देखिए पिच बिल्कुल बैलेंस्ड रहेगा और एवरेज स्कोर 140 तक बनेगा। और बाउंड्री डायमेंशन की बात करें तो यहाँ पर 70 मीटर्स के आसपास दोनों तरफ की बाउंड्री आपको देखने को मिलेगी। जैसे कि कल थे, वन साइड थोड़ा सा छोटा थी, वन साइड थोड़ा सा बड़ा थी, लेकिन यहाँ पर दोनों साइड आपको बिल्कुल एक जैसा देख सकते हैं, देखने को मिल सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर देखिए एवरेज स्कोर 140 तक बनेगा और विकेट्स यहाँ पर एवरेज दोनों इनिंग्स में 5 से लेकर 7 तक गिरेगा ही गिरेगा, यह आप, ये आप अभी से ही देख लीजिए। और स्पेशली आज के मैच prediction की बात करें दोस्तों, E S C fifty percent winning chances, P R E fifty percent winning chances. तो दोस्तों दोनों ही टीम अपने पहले मैच खेलने के लिए मैदान में उतर रहे हैं, तो इसलिए दोस्तों दोनों का विनिंग चांसेस सेम सेम रहने वाला है। किसी को भी आपको ज़्यादा एडवांटेज में नहीं रखना है। आप कोशिश करना कि दोनों ही टीम में से जो बेस्ट प्लेयर्स होंगे आपके लिए, जो जो प्लेयर्स बेस्ट परफॉर्म कर सकते हैं इस मैच पर, उनको ही पिक करने का, ज़्यादा रिस्क लेने की ज़रूरत नहीं है पहला मैच पर। तो दोस्तों देखिए अब आपको बताने वाला हूँ इस वीडियो की जो सबसे इंपॉर्टेंट एंड खास सेक्शन है, दोनों टीम की प्रोबेबल प्लेइंग से साथ में पर रिसेंट प्लेयर स्टेट्स। तो दोस्तों उसी के साथ small league grand league choices भी आपको बताऊंगा और स्पेशली एंड में जाके, वीडियो की एंड में जाके एक डेमो टीम भी बनाकर आपको दिखाने वाला हूँ। वहाँ से आपको और क्लियर अंदाज़ा लग जाए कि इस मैच पर आपको टीम किस तरह से बनाना है। तो दोस्तों यहाँ पर तो आपको प्रोबेबल प्लेइंग से बताऊँगा, लेकिन जब हमने टीम बनाने जाएंगे वहाँ पर थोड़े ऐसे कुछ और प्लेयर्स के बारे में आपको बताना चाहूँगा कि जिन्होंने अगर खेले तो वो आपके लिए कितने इंपॉर्टेंट वैल्यू वैल्यूएबल पिक हो सकते हैं इस मैच पर।
तो EAC की तरफ से देखिए, सबसे पहले एडम रसिंगटन विकेट कीपर स्थान पर रहेगा, ओपनिंग कर सकते हैं। साउथ अफ्रीका की डोमेस्टिक पर एक इंपॉर्टेंट प्लेयर जो कि हमारे आईपीएल में भी राजस्थान रॉयल्स का हिस्सा रह चुके हैं, जे जे स्मार्ट्स, इन दोनों ओपनिंग करने वाले अपने टीम की तरफ से। रसिंगटन की बात करें दोस्तों, ये एक वन टाइप ऐसे टाइप के प्लेयर है जिन्होंने अगर चले तो साठ सत्तर रन के मतलब नीचे नहीं रुकेगा, अगर नहीं चले तो मतलब सिंगल डिजिट स्कोर में ही आउट हो जाएगा, और वो भी पावर प्ले के अंदर। बारह दो तीन उन्नीस नौ इनका रिसेंट पाँच स्कोर हो सकता है कि इस मैच पर चल जाए और अच्छे इनिंग्स खेल कर जाए। जे जे स्मार्ट्स दोस्तों पैंतीस जीरो उनतालीस अड़तालीस पाँच लास्ट पाँच इनिंग्स पर तीनों यहाँ पर थर्टी प्लस स्कोर किया है। जे जे स्मार्ट्स अच्छा चॉइस हो सकता है आपके लिए। और पाँच मैच में दोस्तों जीरो फोर एक जीरो दो मतलब टोटल यहाँ पर सात विकेट निकाले लास्ट पाँच मैच में। तो जे जे स्मार्ट्स को आप ट्राई कर सकते हो, ये आपके लिए अच्छा चॉइस हो सकते हैं। कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी के लिए भी अच्छी चॉइस बनेगा। और दोस्तों टॉम एबल की बात करें दस दो तैंतीस बारह जीरो रन दोनों मैच पर बॉलिंग करें, जीरो विकेट और एक विकेट, तो ये आपके लिए थोड़ा सा आ, क्या बोलते हैं चॉइसेबल रहेगा। अगर आपको लगे कि आप इसको आ, लेना चाहिए तो ले सकते हो, नहीं तो ड्रॉप भी कर सकते हो क्योंकि नीचे बहुत सारे प्लेयर्स आपको मिलेगा। एडन मार्करम कप्तानी करेंगे टीम का, आ, अपने टाइम का बेस्ट प्लेयर में से एक है टी ट्वेंटी में। देखिए नवासी नब्बे अट्ठाईस इकतीस तेईस तीन मैच पर बॉलिंग करें, पार्ट टाइम बॉलिंग कर लेते हैं। जब सामने लेफ्ट हैंडर होंगे तो इसकी ओवर ज़्यादा इन्होंने करेंगे, तो मार्करम इंपॉर्टेंट पिक रहेगा कैप्टनसी के लिए। और सेरिल एरवी दोस्तों लास्ट दो टी ट्वेंटी मैच खेले वहाँ पर छिहत्तर तेईस, लेकिन जो लास्ट तीन टेस्ट की इनिंग्स खेली थी वहाँ पर तेरह उनतालीस साठ रन बनाए। तो सेरल एरवी को आप ट्राई कर सकते हो, थोड़ा सा रुक के खेलते हैं, मतलब थोड़ा सा ओडीआई टाइप का प्लेयर है। और ट्रिस्टन स्टब्स दोस्तों बहुत ही बड़ा हिटर है, छियालीस उन्नीस जीरो आठ एक सौ चौवालीस छः नंबर पर बैटिंग कर सकते हैं। चार मैच पर बॉलिंग भी करें, एक दो एक जीरो टोटल चार विकेट निकालिया। तो दोस्तों बैटिंग बॉलिंग दोनों साइड से आपको कंट्रीब्यूट कर सकते हैं। ट्रिस्टन स्टब्स ऑब्वियसली आपके लिए इंपॉर्टेंट चॉइस इस मैच पर बन सकते हैं। जेम्स फुलर की बात करें चार सोलह दो रन पाँच मैच में दोस्तों कितने बेहतरीन तरीके से विकेट निकाले एलपीएल में, लंका प्रीमियर लीग में हर एक मैच में लगभग विकेट निकाले थे जेम्स फुलर। ये आ, हमने टीम में भी रखा था इनको और बहुत सारा विनिंग भी हुए हैं इनकी वजह से। दो एक दो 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 टोटल पाँच मैच में दोस्तों नौ विकेट है, वो भी बहुत ही कॉन्सिस्टेंसी के साथ फुलर ने विकेट निकाले। और मार्को जेनसन की बात करें दोस्तों छः उन्नीस दो चौंसठ ग्यारह और पाँच मैचों में छः एक तीन एक जीरो टोटल यहाँ पर ग्यारह विकेट निकाले मार्को येंसन ने। तो आप ऑब्वियसली मार्को येंसन को ट्राई कर लीजिए। वैंडर मारुई दोस्तों जीरो पाँच जीरो तीन मैच पर आ, रन्स नहीं बना पाए और बहुत दिनों से खेलते हुए आ रहा है, इनके पास एक्सपीरियंस बहुत भरपूर है, लेकिन थोड़ा सा क्या है कि एज हो गया है तो खेल में थोड़ा सा दिक्कत आते हैं दोस्तों। पाँच मैचों में एक विकेट निकाले। मैसन क्रेन ये भी लेग स्पिनर है, जीरो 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 चार दो विकेट छः विकेट निकाले। और सिसंदा मगाला की बात करें दोस्तों पाँच तीन दो दो जीरो। तो दोस्तों यहाँ पर देखिए सिसंदा मगाला अपने यहाँ पर बहुत ही बढ़िया फॉर्म पर चल रहा है।
बारह विकेट निकाले लास्ट पाँच मैच लास्ट पाँच मैचों में। तो ऑब्वियसली आप मगाला को ट्राई कर सकते हो, आपके लिए स्मॉल लीग ग्रैंड लीग के लिए बोथ टीम पर बहुत इंपॉर्टेंट पिक रह सकते हैं। तो ईएससी की तरफ से अब हम देखेंगे कौन कौन से प्लेयर आपके लिए इस मैच पर अच्छा चॉइस रह सकते हैं या फिर सेफ चॉइस रह सकते हैं। Obviously J J Smuts, Aiden Markram, Cyril Erwee, Tristan Stubbs, James Fuller, Marco Jansen, Mason Crane, Sisanda Magala. दोस्तों हमने आपको बता दिए आठ प्लेयर्स के नाम, तो इनमें से आपको जितना चाहिए आप उतना ट्राई कर लीजिए आपके स्मॉल लीग और ग्रैंड लीग टीम्स के अंदर। तो दोस्तों अभी बात करें यहाँ पर प्रिटोरिया कैपिटल्स की, देखिए Will Jacks opening करने वाले कैमरन डेलपोर्ट के साथ, दोनों ओपनर उतना बढ़िया फॉर्म में तो नहीं चल रहा है, लेकिन दोस्तों टीम को एक अच्छे स्कोर तक पहुंचाने के लिए ओपनर को अच्छी फॉर्म में रहना ये बहुत ज़रूरी है दोस्तों। Will Jacks चालीस जीरो रन दोनों मैच पर किए, लास्ट मैच पर डक की डक पे आउट हुए थे। कैमरन डेलपोर्ट की बात करें, बहुत दिनों से फ्रेंचाइज लीग नहीं खेले, लेकिन दोस्तों यहाँ पर अच्छे कर सकते हैं क्योंकि इनके पास भी बहुत सारे एक्सपीरियंस है फ्रेंचाइज लीग खेलने का। पीएसएल, बीबीएल बहुत सारे जगह में खेल चुके हैं, नेटेस्ट टी ट्वेंटी ब्लास्ट में भी खेलते हैं। सत्ताईस चौदह सत्रह रन तीन मैच पर बनाया। रायली रूसो हाल ही में बीबीएल में खेल रहे थे, सिडनी थंडर के हिस्सा थे दोस्तों, वहाँ पर भी एक दो अच्छे इनिंग्स खेली, लेकिन उतना कंसिस्टेंट परफॉर्मेंस नहीं दी। इन, इन, इनकी जो रिसेंट स्कोर है वो देख के आप समझ सकते हो, चौदह उनतालीस अट्ठारह जीरो रन। तो रूसो को आप ट्राई कर सकते हो, यहाँ पर डोमेस्टिक सिचुएशन के अंदर और भी अच्छे कर सकते हैं। क्लाइड फॉर्च्यून जो कि विकेट कीपर पोजीशन पर रहेगा, ग्यारह बीस इक्कीस तिरसठ इकतीस, तो ये भी एक डिफरेंशियल पिक बन सकते हैं इस मैच पर। ओवर जो है एडम रॉसिंगटन, अब इनके साथ जा सकते हो क्योंकि इस टीम की तरफ से और एक इंपॉर्टेंट प्लेयर है जो कि है फिल सॉल्ट, वो थोड़ा सा चोट से बाहर है। न्यूज़ सुनने में आ रहा है कि दिल्ली कैपिटल्स जो इनको खरीदा है अभी 2023 में जो 22 में जो लास्ट में दिसंबर में जो ऑक्शन हुआ था, मिनी ऑक्शन, वहाँ पर तो उनको खरीदा था, लेकिन दोस्तों फिल सॉल्ट चोट चोट के वजह से बाहर हो गए, तो इसलिए दोस्तों मेरे हिसाब से यहाँ पर भी नहीं खेलने वाले हैं, तो उसकी जगह क्लाइड फॉर्च्यून आएंगे। नंबर पाँच की बात करें थ्यूनिस डी ब्रुइन, तेरह रन पच्चीस रन दोनों मैच पर बनाए। जेम्स निशम की बात करें दोस्तों नंबर छः पर आने वाले हैं, सोलह जीरो पाँच अट्ठाईस तेरह रन चार मैचों में जीरो एक जीरो जीरो। तो जेम्स निशम को आप इग्नोर कर सकते हो क्योंकि दोस्तों देखिए इग्नोर ऐसा नहीं है बिल्कुल, लेकिन निशम एक मैच विनर थे और रहेगा भी, लेकिन थोड़ा सा क्या है खराब फॉर्म में जूझ रहा है, तो इसलिए इनको मौका अगर आगे मिले तो ये तो ओपनिंग भी करी थी एक दो मैचेस के लिए, लेकिन यहाँ पर कहाँ पे बैटिंग करेगा या फिर दोस्तों कितने ओवर बॉलिंग मिलेगा, इस न्यूज़ थोड़ा सा क्लियर नहीं है, तो एक दो मैचेस देखने के बाद हमने डिसाइड कर सकते हैं। सेनुरन मुथुसामी एक और इंपॉर्टेंट पिक, जैसे कि कल आपको यहाँ पर प्रेनुअल सुब्रन के बारे में हमने आपको बताया था और दो विकेट उन्होंने भी निकाला, तो ऐसे भी यहाँ पर सेनुरन मुथुसामी एक डिफरेंशियल पिक बन सकते हैं। तेईस अट्ठासी नौ रन तीन मैचों में दो दो एक टोटल पाँच विकेट निकाले, तो मुथुसामी को आप ट्राई कीजिए। वेन पार्नेल कप्तानी करेंगे टीम के लिए, पाँच इक्कीस चौवालीस दो रन और पाँच मैचों में जीरो एक जीरो एक एक एक, टोटल यहाँ पर देखिए छः मैच पर बॉलिंग करे और चार विकेट निकाले। तो पार्नेल को आप ट्राई कर सकते हो, टीम का कप्तानी करेंगे, थोड़ा सा जिम्मेदारी भी रहेगा इनके ऊपर, तो इसलिए अच्छा कर सकते हैं। आदिल रशीद एक अट्ठारह तीन रन, पाँच मैचों में एक दो एक एक जीरो, टोटल पाँच विकेट निकाले। तो आदिल रशीद एक और एक अच्छा चॉइस हो सकते हैं। बाउंड्री देखिए दोस्तों सेवेंटी से लेके सेवेंटी फाइव मीटर्स के अंदर बाउंड्रीज रहेगा, तो इसलिए वहाँ पर लेग स्पिनर्स को मदद मिल सकते हैं। जसवा लिटिल जीरो एक जीरो दो दो, टोटल पाँच विकेट निकाले पाँच मैचों में। एनरिच नोकिया लास्ट जो दोनों मैच खेले वहाँ पर विकेटलेस गए, तो लेकिन दोस्तों डेथ में डालेगा, ये इंपॉर्टेंट बात है। जसवा लिटिल डेथ में डाल सकते हैं, पार्नेल डेथ में डाल सकते हैं। अगर दूसरे टीम की बात करूं तो देखिए दोस्तों सिसंदा मगाला है, मार्को यानसन है, जेम्स फुलर है, इन तीनों यहाँ पर डेथ में बॉलिंग डाल सकते हैं। तो कभी कभी मार्करम भी एक आध ओवर डाल सकते हैं अगर लेफ्ट हैंडर रहे तो। तो दोस्तों यहाँ पर देखिए प्रिटोरिया कैपिटल्स की तरफ से देखेंगे यहाँ पर कौन कौन से प्लेयर आपके लिए इंपॉर्टेंट पिक में आएगा। Will Jacks, Delport, Rilee Rossouw, Lloyd Fortuin differential pick बनेगा, मुथुस्वामी, when Parnell, Adil Rashid और नोकिया। दोस्तों ये सात प्लेयर्स आपके लिए इंपॉर्टेंट पिक हो सकते हैं प्रिटोरिया कैपिटल्स की टीम की तरफ से। अभी दोस्तों हम लोग देखेंगे स्मॉल लीग के लिए बेस्ट और common captaincy vice captain choice पर कौन कौन से प्लेयर आएंगे। सबसे पहले देखिए राइली रोसो है, वेन पार्नेल है, एडन मार्करम है, जेम्स फुलर है, Will Jacks है। तो दोस्तों हमने पांच को इसलिए रखा कि देखिए पांचों के पांचों ही अच्छा चॉइस है, लेकिन यहाँ पर एक नाम और आप कॉन्सिडर कर सकते हो, वो कौन है, जे जे स्मार्ट। दोस्तों अगर उनको यहाँ पर भी ओपनिंग या फिर वन डाउन में खेलने का मौका मिले, साथ में दोस्तों दो से लेकर तीन ओवर बॉलिंग मिल जाए, तो उससे मतलब अच्छा कैप्टनसी के चॉइस आपको नहीं मिलेगा इस मैच के अंदर। मार्करम तो है ही, लेकिन उसी के साथ जे जे स्मार्ट भी और इंपॉर्टेंट चॉइस बन जाएगा इस मैच पे। और ग्रैंड लीग चॉइसेस की बात करें दोस्तों, ट्रिस्टन स्टब्स बहुत ही बढ़िया हिटर है, थियोनिस डी ब्रुइन अगर विकेट ज़्यादा फॉल हुए तो यहाँ पर आके पारी संभाल सकता है। सरेल एरुई, मतलब थियोनिस डी ब्रुइन एक ऐसे प्लेयर है जो कि काल डोनाफन फेरेरा ने इनिंग्स खेली थी, तो उसके जैसे यहाँ पर ये कर सकते हैं, थोड़ा सा पहले देख के टिक के खेल सकते हैं। मार्को मराइस अगर खेले तो इनको भी आप जीएल पर ट्राई कर लेना। तो दोस्तों देखिए फिलहाल ये रहेगा आपके लिए स्टैट्स एनालिसिस की बात। अब हम चलेंगे ड्रीम इलेवन की तरफ, वहाँ पर हमने एक स्मॉल लीग का डेमो टीम बनाकर आपको दिखाएंगे। लेकिन दोस्तों फाइनल टीम आपको मिलेगा हमारे ऑफिशियल telegram channel पर, जिसका लिंक वीडियो की डिस्क्रिप्शन पर है। तो आप अभी जाकर हमारे telegram channel को ज्वाइन कर लीजिए, फाइनल टिप्स आपको वहीं पर मिलेगा। तो दोस्तों यहाँ पर देखिए विकेट कीपिंग सेक्शन की बात करें तो सबसे पहले यहाँ पर कुशल मेंडिस तो अभी इंडिया के अगेंस्ट सीरीज खेल रहा है, फिलिप सॉल्ट चोट से बाहर है, जॉर्डन कॉक्स आ सकते हैं, लेकिन दोस्तों मेरे हिसाब से एडम रॉसिंगटन को पहला मैच पर मौका दिया जा सकता है। अगर ये नहीं खेले तो कॉक्स को ट्राई कर लीजिए। क्लॉयड फॉर्च्यून थोड़ा सा डिफरेंशियल पिक आपके लिए रहेगा। तो फिलहाल हम जाएंगे दोस्तों रॉसिंगटन के साथ, लेकिन अगर कॉक्स खेले तो इनको भी हम पिक कर सकते हैं।
हाल ही में जो फ्रेंचाइज लीग चल रहा है तो वहाँ पर कॉक्स की परफॉर्मेंस ठीक ठाक रहा। दोस्तों रोसू रहेगा, मार्करम रहने वाले हैं। साथ में यहाँ पर देखिए बहुत ज़्यादा ऑप्शन आपको मिलेगा। यहाँ पर देखिए एम अकरमैन जो है, मार्को मराइस जो है, इन दोनों भी अच्छे प्लेयर है। सिरल इरू इनमें से एक और डिफरेंशियल पिक में आएगा। लेकिन दोस्तों बहुत ज़्यादा लोगों ने क्या कर रहा है कि नाम के पीछे दौड़ रहा है, जो कि यहाँ पर देखिए कैमरन डेलपोर्ट है, ट्रिस्टन स्टब्स है, टॉम एबल है, तो इनके पीछे लोग जाएंगे। लेकिन दोस्तों सिरल इरुई या फिर दोस्तों मार्को मराइस, जे हरमान, ये सारे प्लेयर्स के पीछे उतना नहीं जाएगा। तो इसलिए ऐसे प्लेयर्स को ही आपको टारगेट करना है। यहाँ पर देखिए Will Jacks, ये भी अच्छे चॉइस होगा, बॉलिंग कर सकते हैं। तो दोस्तों ये तीनों को हमने फिलहाल पिक किए। बाकी देखिए ट्रिस्टन स्टब्स या फिर Tom Abell, Cameron Delport, Cyril Erwee, इन चारों अगर खेले तो इनमें से आप किसी को ट्राई कर लेना। पहला मैच है, थोड़ा सा डिफरेंशियल पिक जाना ठीक रहेगा। और दोस्तों अभी ऑलराउंडर सेक्शन की तरफ देखें तो जेम्स फुलर को पिक करेंगे हम लोग, मार्को जेनसन के साथ जाएंगे, वेन पार्नेल को पिक करेंगे, यहाँ पर मुथुस्वामी को हमने लेंगे। एक चेंजेस हम करेंगे दोस्तों, यहाँ पर मार्को जेनसन को ड्रॉप करके जे जे स्मार्ट्स को हमने पिक कर लेंगे। दोस्तों बहुत सारे लोगों को यहाँ पर पता नहीं है कि ये जे स्मार्ट्स वो वाला जे जे स्मार्ट्स है। जब यहाँ पर लाइनअप आ जाएगा और इनको ओपनिंग ऑर्डर में दिखाई देगा तभी इनकी जो सिलेक्शन परसेंटेज है वो छः से उठ के मिनिमम सिक्सटी परसेंट से ऊपर चला जाएगा। तो ये आप देख लेना अभी से ही। तो ये चार प्लेयर्स हमारा टीम पर ऑलराउंडर सेक्शन पर रहेगा। मार्को जेनसन को आप तभी ले सकते हो जब आप दूसरे टीम का ओपनर को पूरी तरह से ड्रॉप कर दोगे, क्योंकि जेनसन पूरे दो से लेकर तीन ओवर डालेगा अपने जो है पावर प्ले के अंदर, इसलिए अगर इनको विकेट मिले तो वो मिलेगा सिर्फ पावर प्ले में। डेथ में ये उतना नहीं डालते हैं दोस्तों, मैक्सिममली एक ओवर अट्ठारह या फिर सत्रह ओवर में डाल देंगे, नहीं तो ये पूरी तरह से पावर प्ले का ही बॉलर है। अभी बॉलिंग सर पर देखें दोस्तों, नोकिया रहेगा, रसीद रहेगा। दोस्तों रसीद को हमने ड्रॉप कर रहा हूँ, दोस्तों लिटिल रहने वाला है, उसके साथ सिसंदा मगाला को हमने पिक किए, क्योंकि डोमेस्टिक कंडीशन में इनके फॉर्म रिसेंट में बहुत बढ़िया है, तो इसलिए हमने इनको लेकर जा रहा हूँ। देखिए यहाँ पर और एक दो एक्स्ट्रा प्लेयर्स का नाम हमने आपको बताना चाहूँगा, जो कि हाल ही में C S A T twenty हुआ था, वहाँ पर बहुत ही बेहतरीन परफॉर्मेंस कर रहे थे। डैरिन डुपाविलन सी पी एल में भी अच्छे करे, एल पी एल में भी खेल रहा है। ओटनील वर्तमान, ओटनील वर्तमान, उसी के साथ माइकल पेट्रियस, ये तीनों हो गए बॉलिंग सेक्शन पर। और ईथन बोस दोस्तों इनको भी आप ट्राई कर सकते हो, मीडियम पेसर रहा। और देखिए ऑलराउंडर सेक्शन की तरफ देखिए और एक प्लेयर भी है, देखिए ये जी को मान है, तो ये भी दोस्तों थोड़ा सा मीडियम पेसर है, लेकिन बॉलिंग अच्छा कर सकते हैं। साथ में दोस्तों बैटिंग में अगर थोड़ा सा ऊपर मौका मिले तो ये वहाँ पर और भी अच्छे खेल सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर देखिए फिलहाल कैप्टन वाइस कैप्टन की चॉइस के बारे में बात करें, जो डिफॉल्ट कैप्टन की चॉइस रहेगा दोस्तों एडन मार्करम और रायली रोसो है, Will Jacks है, when Parnell है। तो यहाँ पर हमने जाएंगे रूसो के साथ। तो पहला मैच हमने उतना ज़्यादा रिस्क नहीं लेना है। यहाँ पर आ, प्रीव्यू आपको दिखाएंगे और जीएल के बारे में थोड़ा सा बता देंगे। दोस्तों एडम रसिंगटन है विकेट कीपरिंग सेक्शन पे, Rilee Rossouw, Aiden Markram, Will Jacks तीनों प्लेयर्स रहने वाले बैटिंग सेक्शन पर, Parnell, Jake Johnson Smart, James Fuller, Muthusamy चार रहेगा ऑलराउंडर्स में। और दोस्तों Sisanda Magala, Joshua Little, Anrich Nortje तीनों रहने वाले बॉलिंग सेक्शन पर। तो दोस्तों फिलहाल हमारे टीम का कप्तान कौन बन रहा है? एडन मार्करम और राइली रोसो रहेगा वाइस कप्तान। आप जीएल के टीम पर ट्राई कीजिए। ये पर देखिए आपके लिए रहेगा जो Johnson Smart obviously, Wayne Parnell रहेगा, Will Jacks रहने वाले हैं, एडम रोसिंगटन रहने वाले हैं, मुथुस्वामी रहेगा। उसी के साथ दोस्तों सिसंदा मगाला, और ये दोनों तो दोस्तों पूरे बिल्कुल डेथ में डालेगा नोकिया और लिटिल, तो इन दोनों में से आप किसी एक को ट्राई कर सकते हो। तो दोस्तों देखिए फिलहाल ये रहेगा आपके लिए एक डेमो टीम। फाइनल टीम के लिए आप अभी कभी हमारा telegram channel को ज्वाइन कर लीजिए, वीडियो की डिस्क्रिप्शन पर आपको लिंक मिलेगी। साथ में दोस्तों वीडियो अगर आपको अच्छा लगे तो लाइक करना, शेयर करना, साथ में चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी दबा देना ताकि आने वाले सारे वीडियो सब तक पहले मिल जाए। और एक अच्छा सा टीम बनाइए, अच्छा सा विनिंग कीजिए। Thank you so much, all the best, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पर।